हेलो गाइज वेल्कम बैक टिव रिव्यू आप सब बहुत बढ़िया होंगे सो गाइज आज मैं आपको टू इयम के करारे नूडल मसाले के बारे मैं बताने वाली हूँ तो नूडल मसाला बेजिकली इसका फ्लेवर है तो वह हम चेक करेंगे कि ओवराल यह जो नमकीन है वह खाने में कैसा है आपको पसंद आएगा या नहीं तो सबसे पहले यह एक वेजिटेरियन प्रोड़क्ट है और यह बिलकुल भी फ्राइड नहीं है यह बेक्ट है विच क अगर आप इसे देखेंगे तो अलर्जिक एडवाइस यहां पे बिजिकली आपको सोया की दी गई है और मिल्क सॉलेट के दी गई है तो इनकेस अगर इन दोनों में से किसी भी चीज से आपको अलर्जी है तो प्लीज डो नॉट कंज्यूम दिस प्रोड़क्ट और अगर अगर नहीं है तो आप अगर नहीं है तो आप अगर सकते हैं तो यह आपको 10 रुपीज का कॉस्व करता है मैं इसे दी माट से लेके आई ती मुझा यह 8 रुपे का शायद पढ़ा था ऑनलाइन भी आपको यह काफी सस्ता मिल जाएगा अगर आप चाते तो लिंक में नीच इसे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी तो आप इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं वहाँ पे यह आपको काफी सस्ते में मिल जाएगा तो चलिए फदर वेस्टिंग अनीटाइब जल्दी से कट करते हैं इसकी कॉलिटी कॉंटिटी हर एक चीज के बारे मे तो हम ट्राइ करते हैं और देखते हैं कि यह खाने में कैसा है ओके गाइस तो मुझे इसका जो टेस्ट वो काफी अच्छा लगा जैसे इसका नाम है नूडल्स मसाला तो यह इसका जो टेस्ट है वो एक्जैक्ली नहीं बोल सकते वैसा है बट यह आपको वह फिल आएगा क कि आप नूडल्स जैसा कोई चीज खा रहे है और अफकोस यह एक नमकीन है तो डेफिनेटली उसका भी एक फ्लेवर होता है तो यह आपको वह दोनों चीज़े एक्सपिरेंस करने मिलेंगी एक साथ तो ओवरल मुझे यह अच्छा लगा यूनीक प्रोड़क्ट है अगर ट्राइब करना चाहते हैं यू कि डेफिनेटली गूफ